हे गाइस नमस्ते, welcome to my channel Sonu crypto. Crypto market के अंदर बहुत सारे तरीके हैं जिसके थ्रू आप यहाँ पे अर्निंग कर सकते हो अच्छी खासी, बट यहाँ पे एक पॉपुलर तरीका है जो है testnet का airdrop, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट का रहता है और यहाँ से आप हज़ारों डॉलर में प्रॉफिट बना सकते हो। तो इसके लिए आप सब यूज़र के लिए मैं न्यू airdrop लेके आ चुका हूँ, abstract का testnet का बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट का airdrop. इस वीडियो के अंदर कंप्लीट गाइड, कंप्लीट डिटेल आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ, कैसे इस airdrop के अंदर आप टास्क कंप्लीट कर सकते हो, उसके साथ ही यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कैसे कर सकते हो उसके रिगार्डिंग टिप्स और ट्रिक्स भी आपको शेयर करने जा रहा हूँ। उसके साथ ही यहाँ पे gate dot I O startup mining के अंदर स्वेल टोकन की आप माइनिंग कैसे कर सकते हो, क्योंकि आज ही के दिन इसकी लिस्टिंग भी होने वाली है, ये भी डिटेल आपको इस वीडियो के अंदर कंप्लीट प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। फर्स्ट यहाँ पे gate dot I O startup mining के बारे में बात करें तो यहाँ पे स्वेल टोकन की आप माइनिंग कर सकते हो और आज ही के दिन ये लिस्ट भी होने वाला है शायद, ठीक है। तो अभी यहाँ पे दो पुल दिया गया है, एक तो स्टेक यूएसडीटी और जीटी टोकन, वो नवंबर पाँच से स्टार्ट हो चुका है, और एक और है स्टेक स्वेल टोकन और जीटी टोकन जो नवंबर सात को स्टार्ट होने वाला है। तो उसके लिए आपके पास गेट डॉट आई ओ का एक्सचेंज का अकाउंट होना चाहिए, केवाईसी कंप्लीट होनी चाहिए। यहाँ पे आके प्रोफाइल के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा स्टार्टअप का, ठीक है। यहाँ पे स्टार्टअप का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको सिंपल टैप करना है। टैप करते ही यहाँ पे एक और ऑप्शन नज़र आता है startup mining करके, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे टैप करने के बाद सिंपल स्क्रॉल डाउन करो, स्क्रॉल डाउन करते ही यहाँ पे आपको अलग अलग प्रोजेक्ट नज़र आएंगे, बट यहाँ पे मेन प्रोजेक्ट जो मैं बात कर रहा हूँ वो है स्वेल प्रोजेक्ट की, जो यहाँ पे अभी दो पूल है। एक तो यहाँ पे रनिंग है जहाँ पे आप जीटी टोकन या फिर यूएसडीटी को यहाँ पे स्टेक कर पाओगे, स्टेक पे क्लिक करके आपके पास यूएसडीटी होना चाहिए या फिर गेट डॉट आई ओ का जीटी टोकन होना चाहिए। एक और यहाँ पे पूल लाइव होने वाला है आज ही के दिन, जहाँ पे है कि आप क्या कर सकते हो, जीटी टोकन को स्टेक कर सकते हो या फिर स्वेल टोकन को स्टेक कर सकते हो, और यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा रन रिवॉर्ड मिलेगा, मीन्स ओवरऑल आपको स्वेल टोकन यहाँ पे दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे स्टेक रहता है, इसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद कितना अमाउंट यूएसडीटी स्टेक करना है वो यहाँ पे आप लिख सकते हो, आप सौ दस जो भी है आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। मैक्स पे क्लिक करके कंफर्म रहता है, इसके ऊपर आपको टैप करके यहाँ पे स्टेक पे लगा देने हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे प्रोजेक्ट की बात करें तो इस प्रोजेक्ट का नाम है abstract और ये एल टू प्रोजेक्ट है। जैसे आप सबने आर्बिट्रम का भी सुना रहेगा, लेयर टू का प्रोजेक्ट है, इथेरियम के ऊपर बिल्ट हो रहा है, सेम टू सेम ये भी है। और यहाँ पे जो abstract है वो गाइस ओन कर रहे हैं यहाँ पे इग्लू वाले, ठीक है। इग्लू कंपनी abstract को ओन कर रही है या फिर बिल्ड कर रही है, और ये इग्लू जो कंपनी है वो गाइस पेरेंट कंपनी है किसकी, पुज्जी पेंगुइन्स की। और यहाँ पे पुज्जी पेंगुइन्स को ऑलरेडी यहाँ पे फंड रेस कर चुके हैं बीस मिलियन का, और हाल ही फिलहाल में ग्यारह मिलियन का फंड रेस किया हुआ है दो हज़ार चौबीस के अंदर। और इनका एक एनएफटी मार्केट प्लेस भी है, और यहाँ पे इनकी एक एनएफटी की वर्थ आप चेकआउट करोगे तो वो एट पॉइंट थ्री फाइव इथेरियम है। तो यहाँ पे ओवरऑल इनके पास फंड अच्छा खासा है, इसलिए हम इस airdrop के अंदर पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं।
तो अभी यहाँ पे सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि आपको वॉलेट सेटअप करना पड़ेगा, आप ओल्ड यूज़र हो या फिर न्यू यूज़र हो सबके लिए। तो आप अगर फ़ोन यूज़र हो तो आपके पास मिसेस ब्राउज़र होना चाहिए या फिर कीवी ब्राउज़र होना चाहिए, बट मैं आपको रिकमेंडेशन करूंगा आपके पास मिसेस ब्राउज़र होना चाहिए जो आपको गूगल प्ले स्टोर से ईजिली फ्री ऑफ कॉस्ट के अंदर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको ओपन करना है। मिसेस ब्राउज़र को डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आने के बाद आपको ये वाला एक एक्सटेंशन का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इसके ऊपर आपको टैप करना है। यहाँ पे टैप कर दोगे, इसको स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे देखो ओपन मिसेस एक्सटेंशन स्टोर करके आपको एक चीज़ नज़र आएगी, इसके ऊपर आपको सिंपल टैप करना है, ठीक है। यहाँ पे टैप करते ही आपको यहाँ पे कंप्लीट सब एक्सटेंशन मिल जाएगी, मोस्टली सब वॉलेट्स की। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखो, अलग अलग airdrop रहते हैं और उन airdrop के लिए अलग अलग वॉलेट की नीड रहती है। जैसे सोलाना airdrop के लिए आपको फैंटम वॉलेट वगैरह चाहिए, बट ईवीएम के airdrop रहते हैं उसके लिए मेटामास्क, ओकेएक्स वेब थ्री वॉलेट चलता है। यहाँ पे आपको क्या चाहिए, मेटामास्क वॉलेट चाहिए, तो यहाँ पे मेटामास्क रहता है, इसके ऊपर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको आएगा ऐड टू क्रोम का ऑप्शन, इसके ऊपर टैप करके इस एक्सटेंशन को आपको मिसेस ब्राउज़र में डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। एक बार डाउनलोड कर लोगे, डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे वॉलेट सेटअप कर लो, मीन्स वॉलेट क्रिएट कर लो, और 12 वर्ड के की फ्रेज मिलेंगे उसको संभाल के रखना है, वो ही वॉलेट को एक्सेस कर पाओगे अगर वो है तो, वो अगर खो गया तो आप वॉलेट कभी भी एक्सेस नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो एक बार ये सब आपका हो गया है, वॉलेट क्रिएट हो गया है, तो यहाँ पे आप आके डायरेक्ट ये नेटवर्क का सेक्शन है, यहाँ पे आपको टैप कर देना है। यहाँ पे जब टैप कर दोगे और यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे एक सेक्शन नज़र आएगा शो टेस्टनेट नेटवर्क्स, तो यहाँ पे एक टॉगल रहता है, इसको आपको ऑन कर लेना है, तभी यहाँ पे आपको सिफोलिया का नेटवर्क भी शो होगा, ठीक है। तो एक बार आपका वॉलेट सेटअप हो गया, उसके बाद आपको मैं एक लिंक प्रोवाइड करूँगा जिसके अंदर आपको इनका वेट लिस्ट ज्वाइन करना है, ठीक है। ज्वाइन वेट लिस्ट है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा, और आपके ईमेल एड्रेस के अंदर एक कोड आएगा, उसको आपको यहाँ पे पेस्ट करके यहाँ पे आपको इनके वेट लिस्ट को ज्वाइन कर लेना है। इस वेट लिस्ट को ज्वाइन करने से आपको क्या बेनिफिट है, यहाँ पे अर्ली बर्ड आपको कुछ बैचेस मिलने वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे कभी-कभी एरर भी आ सकता है, तो आपको थोड़ा टाइम वेट करना पड़ेगा। देखो क्रिप्टो के अंदर थोड़ा टाइम मीन्स ऐसा नहीं कि 2 से 3 मिनट, यहाँ पे 4-5 घंटे, 12 घंटे या फिर 24 घंटे के बाद आपको ट्राई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सब होने के बाद आप फिर से आ जाओ मेटामास्क के अंदर। यहाँ पे आपका जो नेटवर्क रहता है ना वो सफोलिया ईथ होना चाहिए, टेस्ट नेटवर्क कैसे करना है वो अभी आपको बताया है। बट यहाँ पे आपके पास न्यू यूज़र हो तो सफोलिया ईथ नहीं रहेंगे, और ओल्ड यूज़र हो तो भी कुछ यूज़र के पास रहते हैं, कुछ यूज़र के पास नहीं होते हैं। तो अभी आप इस फॉसेट को कैसे क्लेम करोगे, ठीक है। और इस फॉसेट की कुछ भी रियल वर्ल्ड में वर्थ नहीं है, मीन्स उसका कोई भी वैल्यू नहीं है, ये सिर्फ टेस्टिंग पर्पज़ के लिए यूज़ होता है, ठीक है।
तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपका जो वॉलेट एड्रेस है यहाँ से आपको कॉपी पे टैप करके कॉपी कर लेना है, ठीक है। दो बार टैप करो, यहाँ पे आपका वॉलेट एड्रेस कॉपी हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको फ्री ऑफ कॉस्ट के फॉसेट चाहिए, तो फर्स्ट मैं आपको ये वाली लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, ईमेल के थ्रू यहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा अल्केमी के अंदर, और जो मैंने फॉसेट आपको जो मेटामास्क एड्रेस आपने कॉपी किया है वो यहाँ पे आपको सिंपल पेस्ट कर देना है और सेंड मी ईथ है इसके ऊपर क्लिक कर देना है, I am not verify के ऊपर क्लिक करके, ठीक है। या फिर आपको एक और लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, यहाँ पे आके आपको क्या करना है, सेम जो आपका वॉलेट एड्रेस है यहाँ पे आपको सिंपल पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट कर देना है, I am not robot पे क्लिक कर देना है, स्टार्ट माइनिंग के ऊपर टैप कर देना है। और यहाँ पे जब आपके पास माइनिंग होंगे ये testnet फॉसेट टोकन और एक अमाउंट के होने वाले हैं 0.1 इतना कुछ होगा, तब जाके आप क्लेम कर पाओगे, ठीक है। तो ये दो तो हो गए फ्री का। अभी यहाँ पे एक फंड वाला भी बता रहा हूँ, अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा testnet के अंदर पार्टिसिपेट करना है तो फ्री के अंदर बहुत ही कम टोकन मिलते हैं। तो एक ब्रिज है लेयर ज़ीरो का जिसके अंदर आपको ज़्यादा टोकन दिए जाते हैं फॉसेट के। तो ये वाला वो रहेगा जहाँ पे आप testnet फॉसेट को ले सकते हो, बट यहाँ पे आपके लगते हैं फंड। यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में जो नेटवर्क रहता है वो ओपी करके सिलेक्ट करना है, मीन्स ऑप्टिमिज्म का, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल एक डॉलर से भी, ठीक है, ये समझो एक से दो डॉलर है, यहाँ पे भी आपको 1.5 सपोलिया ईथ मिल जाते हैं। ये क्या है, testnet टोकन मिलते हैं, बट यहाँ पे जो फंड रहता है वो आपका रियल लगता है एक से दो डॉलर। बट जो फंड यहाँ पे मिल रहा है, जो testnet टोकन मिल रहे हैं, उससे आप क्या कर सकते हो, बहुत सारे testnet के airdrop रहते हैं उसके अंदर पार्टिसिपेट ईजिली कर सकते हो, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट में क्या है, आपको बहुत ही कम टोकन मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको दो ब्रिजेस की मैं लिंक प्रोवाइड करने वाला हूँ जो इनके ऑफिशियल testnet के ब्रिज है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपल आपको आके सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करके वॉलेट कनेक्ट या फिर यहाँ पे क्लिक करके वॉलेट कनेक्ट कर लेना है, मेटामास्क वॉलेट, ठीक है। और अपर साइड पे यहाँ पे रहेगा इथेरियम सफोलिया testnet और नीचे रहेगा abstract testnet करके, ठीक है। तो यहाँ पे जितने आपके पास सफोलिया ईथ है यहाँ पे शो हो जाएंगे, आपको कितने भेजने हैं वो आपको यहाँ पे लिख देने। आप चाहे तो 0.1 भेज सकते हो या फिर 0.5 जितने आपके पास हैं उतने आपको भेज देने। कंटिन्यू है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। I understood है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे टैप करके सिंपल ब्रिज नो का ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर टैप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एक ट्रांजेक्शन आएगी आपके मेटामास्क के अंदर जो बिल्कुल फ्री है, क्योंकि ये सब testnet के अंदर आप कर रहे हो, ठीक है। तो इस testnet की ट्रांजेक्शन को आपको कंप्लीट करना है और यहाँ पे ध्यान रखना, देखो आपको सिफोलिया करके नज़र आ रहा है, मीन्स testnet का है, ठीक है, कंफर्म है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। और जो ये ब्रिज रहेगा तुरंत नहीं होता है, यहाँ पे टाइम लगता है, आप देख सकते हो 14 मिनट का टाइम नज़र आ रहा है। तो ये 15-20 मिनट आधा घंटा भी लग सकता है और कभी-कभी एक घंटा भी लग सकता है, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ता है, ठीक है।
तो एक बार ट्रांजैक्शन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको abstract का नेटवर्क ऐड करना पड़ेगा आपके मेटामास्क के अंदर। और यहाँ पे आपने ब्रिज तो कर लिया, किधर से, सिफोलिया ईस्ट से यहाँ पे आपने ब्रिज किया है abstract testnet के अंदर, बट फिर से abstract testnet के थ्रू आपको इथेरियम सिफोलिया के अंदर भी ब्रिज करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपर पार्ट पे आपको सिलेक्ट करके abstract testnet सिलेक्ट करना है और नीचे यहाँ पे आपको इथेरियम सिफोलिया फॉसेट सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जब ब्रिज कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है, देखो यहाँ पे ब्रिज मेरा हो गया है abstract testnet के अंदर। तो अभी आपको क्या करना है, छोटा सा फंड रहता है ना वो वापस सिफोलिया ईथ के अंदर आप ले लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप इतना फंड कर सकते हो और यहाँ पे चेंज वॉलेट नेटवर्क का ऑप्शन आपको आ जाएगा, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। टैप करते ही यहाँ पे abstract का testnet का नेटवर्क आपके मेटामास्क वॉलेट के अंदर ऐड हो जाएगा। अप्रूव है, इसके ऊपर टैप करके स्विच नेटवर्क के ऊपर टैप कर देना है, ठीक है। ये होने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ब्रिज नाउ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको एक और ट्रांजेक्शन आ जाएगी और यहाँ पे आपका सेकंड टास्क भी कंप्लीट हो जाएगा। तो एक बार ये दोनों ब्रिज आपने कर लिया, उसके बाद यहाँ पे आके थ्री लाइन है, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको एक सेक्शन नज़र आएगा असेट्स करके, इसके ऊपर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे टैप करने के बाद यहाँ पे देखो रिसीव और सेंड, तो आप अपने ही वॉलेट से यहाँ पे रिसीव कर सकते हो abstract के testnet इथेरियम, या फिर सेंड कर सकते हो अपने ही सेकेंडरी वॉलेट को, ठीक है। सेंड के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आप दूसरे वॉलेट को यहाँ पे सेंड कर सकते हो, ठीक है। abstract के testnet टोकन आपका ही मल्टीपल वॉलेट रहता है, एक से दो तो रहता ही है सबके पास, ठीक है। तो वो आपको कर लेना है। और सेकंड हमने ऑलरेडी कर चुके हैं Ether bridge to Ethereum Sepolia testnet, वो हमने कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। एक और चीज़ है, यहाँ पे आपको एक फॉसेट करके भी नज़र आएगा, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आने के बाद आपका जो मेटामास्क का वॉलेट एड्रेस है वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है और यहाँ पे रिक्वेस्ट इथेरियम है, इसके ऊपर टैप कर देना है। तो ये होते ही यहाँ पे आपका ये भी टास्क हो जाएगा कि आपने फॉसेट भी यहाँ से क्लेम किया करके, ठीक है। और अभी जो ये testnet के जितने भी टास्क बता रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एक दिन आपने कंप्लीट कर लिया हो गया, ऐसा नहीं है। आपको क्या वीकली हर हफ्ते में दो बार, वीकली टू टाइम्स या फिर थ्री टाइम्स एटलीस्ट आपको ये टास्क रिपीट करने हैं, ठीक है। तो उसके बाद आपको एक और ब्रिज की लिंक प्रोवाइड करूंगा, यहाँ पे आके सेम है वॉलेट कनेक्ट कर लेना है, कनेक्ट के ऊपर टैप करके मेटामास्क चूज़ करके, और यहाँ पे भी सेम टास्क कर सकते हो जो उस ब्रिज टास्क के अंदर मैंने बताए हैं, वही आप यहाँ पे भी ब्रिज कर सकते हो सफोलिया से abstract और फिर abstract टू सफोलिया, ठीक है। ये वाला आप सब चीज़ें यहाँ पे भी कर सकते हो। यहाँ पे ब्रिजिंग का ही है, ब्रिज आप कर लो, ठीक है। उसके बाद आपको एक और लिंक मैं प्रोवाइड करूंगा जिसके अंदर आपको सिंपल सोशल टास्क कंप्लीट करने हैं और यहाँ पे आपको पॉइंट्स मिलने वाले हैं, ठीक है। जितना आप सोशल टास्क कंप्लीट करोगे उतना आपको यहाँ पे पॉइंट्स मिलेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये पेज के अंदर आके आपको यहाँ पे साइन इन का एक ऑप्शन नज़र आता है, यहाँ पे आपको टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक मेटामास्क चूज़ करने का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर टैप करके मेटामास्क यहाँ से चूज़ कर लेना है, ठीक है।
एक बार यहाँ पे आपने मेटामास्क कंफर्म कर दिया, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आपको सोशल टास्क करने के लिए मिलेंगे, जैसे कि लाइक करना है, रीट्वीट करना है, फॉलो करना है, शेयर करना है, ये ही सिंपल से टास्क है, ठीक है। और यहाँ पे स्टार्टिंगली आप एक बार साइन इन कर लोगे ना तो यहाँ पे आपको एक कोड पूछा जाएगा, अगर वो कोड डालोगे तो यहाँ पे आपको टेन पॉइंट्स मिलने वाले हैं, ठीक है। ये वाले सेक्शन के अंदर ये ऑटोमेटिक पॉपअप आएगा, वो कोड डालोगे तभी टेन पॉइंट्स मिलते हैं। तो इसमें मैं एक स्टेप करके आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि ये वाला है like your ex and learn about, यहाँ पे आपको कनेक्ट है, इसके ऊपर पहले टैप कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल ऑथोराइज का आएगा, यहाँ पे ऑथोराइज पे क्लिक करो, पहले अपना Twitter डिस्कॉर्ड जो भी है इनकी ज्वाइन कर लो, ऑथोराइज करके रख लो, ठीक है। तो एक बार आपने ऑथोराइज कर लिया, उसके बाद आप धीरे धीरे एक एक टास्क करते जाना, ठीक है। ये लाइक कर दिया आपको, सीधा बैक बैक जाने के बाद यहाँ पे आपको आएगा वेरीफिकेशन का, ठीक है। वेरीफाई करने का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर टैप करके आपको वेरीफाई कर लेना है। जब वेरीफाई आप कर लेते हो, आपको वेरीफाई करते ही यहाँ पे देखो आपको पॉइंट्स मिल जाते हैं, ये वाले सेक्शन के अंदर आपको नज़र आ जाएंगे, आपके पॉइंट्स इंक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। जितने भी ये टास्क हैं ये कंप्लीट कर लो, और भी न्यू आएंगे वो भी कर लेना, ठीक है। और अभी जो फाइनल टास्क है वो गाइस गैलेक्सी का टास्क है, आपको आ जाना है गैलेक्सी के अंदर। आने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले रहता है लॉगिन पे क्लिक करके मेटामास्क यहाँ से कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये होने के बाद आपको टोटल तीन टास्क यहाँ पे नज़र आएंगे अलग अलग, एक तो ये वाला टास्क है, एक ये वाला है, एक ये वाला है, ठीक है। तो इसमें एक तो एंड हो चुका है तो इसको छोड़ दो, जो दो है अभी भी लाइव उसको आपको कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको सिंपल टैप करना रहता है पर्टिकुलर टास्क के ऊपर। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको जितने सोशल टास्क है same follow like retweet visit वाले वो सब आपको कंप्लीट कर लेने हैं। अभी यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखो, यहाँ पे बहुत सारे यूज़र कंफ्यूज होते हैं न्यू और ओल्ड। यहाँ पे लिखा रहता है स्पेस यूज़र करके, ठीक है। ये वाला देखो स्पेस यूज़र्स, यहाँ पे ये लिखा रहता है। तो ये क्या है, ये कैसे टास्क कंप्लीट होता है, उसके लिए सिंपल आपको गैलेक्सी के अंदर जो आप टास्क कंप्लीट कर रहे हो जिस प्रोजेक्ट का, वहाँ पे आपको फॉलो का ऑप्शन रहता है, यहाँ पे आपको फॉलो कर लेना है बस, ठीक है। और वो आपका टास्क कंप्लीट हो जाएगा। तो जाके ये सब कर लो फटाफट। और जो testnet का आपको बताया है, और भी न्यू टास्क आएंगे तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा। और अगर आप सब हमारे टेलीग्राम के अंदर एक्टिव हो तो आप सबको पता ही है एब्स्ट्रैक्ट के बारे में मैंने ऑलरेडी वेट लिस्ट ज्वाइनिंग का यहाँ पे पोस्ट प्रोवाइड किया था अक्टूबर 28 को, ठीक है। तो आपने अगर ज्वाइन किया है तो अभी डायरेक्ट testnet वगैरह कर लो आप, ठीक है। नहीं ज्वाइन किया तो अभी से ज्वाइन कर लो। तो बस गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care and bye, love you all, जय हिंद।